नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से हमारे चैनल पे एक बार बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक भजन सॉन्ग सीखेंगे, kabhi pyase ko pani pilaya nahin, बाद में अमृत पिलाने से क्या फ़ायदा। बहुत ही अच्छा गाना है, हमारी आंखें खोल देने वाले गाना है। तो इसी गाने को आज की इस वीडियो में हम अपने Keyboard पे प्ले करना सीखेंगे। दोस्तों यदि आपको इस गाने का फुल piano notes चाहिए तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे ब्लॉग का लिंक चेक कर सकते हैं, वहां आपको इस गाने का फुल piano notes मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आपसे एक छोटे से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, यदि आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। तो चलिए हम सबसे पहले इस गाने में यूज हुए नोट्स देखते हैं। E, F sharp, G sharp, B, C sharp, D sharp और एफ शार्प। हम बस इतने ही नोट्स पर इस गाने को प्ले करना सीखेंगे। तो सबसे पहले आइए हम आपको एक बार प्ले करके दिखाते हैं और फिर बाद में हम स्लोली सीखेंगे। तो इस तरह से हमारा गाना है। तो देखते हैं पहला लाइन, kabhi pyase ko pani pilaya nahin। फिर से, kabhi pyase ko pani pilaya nahin। आगे, बाद अमृत पिलाने से, और एक बार, क्या फायदा। फिर से, क्या फायदा। जी शार्प को आपको थोड़ा सा होल्ड करके रखना है, फिर तुरंत बी और जी शार्प को स्पीड में आपको करना है इस तरह से। तो देखते हैं, बाद अमृत पिलाने से क्या फायदा।
इसके बाद आगे इसी के जैसे हमारा है कभी गिरते हुए को, फिर से कभी गिरते हुए को उठाया नहीं, और एक बार उठाया नहीं, बाद आंसू बहाने से क्या फायदा, और एक बार, और इस तरह से इसका कोरस यहीं पे ख़त्म हो जाता है। तो चलिए अब हम इसके अंतरा पार्ट को देखते हैं और इसे भी सबसे पहले हम स्पीड में एक बार प्ले करेंगे। तो हमारा पहला लाइन है मैं तो मंदिर गया पूजा आरती की। तो देखते हैं पहला लाइन, मैं तो मंदिर गया पूजा आरती की, फिर से मैं तो मंदिर गया पूजा आरती की, पूजा करते हुए ये, फिर से पूजा करते हुए ये ख्याल आ गया, फिर से आगे है कभी माँ बाप की सेवा की ही नहीं, और एक बार कभी माँ बाप की सेवा की ही नहीं। और एक बार, सिर्फ पूजा के करने से, और एक बार, क्या फायदा। और फिर से आता है kabhi pyase ko pani pilaya nahin। और इस तरह से हमारा पहला वाला अंतरा भी यहीं पे ख़त्म हो जाता है। तो चलिए अब हम इसके दूसरे अंतरा को देखते हैं और ये भी हमारा पहला वाला अंतरा के जैसे ही है। तो सबसे पहले हम स्पीड में एक बार प्ले करके देखेंगे और फिर बाद में हम स्लोली सीखेंगे। देखते हैं पहले लाइन, मैं तो सत्संग गया गुरुवाणी सुनी, और एक बार, गुरुवाणी को सुनकर, और एक बार, ख्याल आ गया। फिर से गुरुवाणी को सुनकर ख्याल आ गया। आगे है जन्म मानव का लेके, और एक बार, दया ना करी, और एक बार, फिर मानव कहलाने से, क्या फ़ायदा। और एक बार रिपीट करेंगे, फिर मानव कहलाने से क्या फ़ायदा। और फिर से आता है kabhi pyase ko pani pilaya nahin। और इस तरह से हमारा दूसरा अंतरा भी यहीं पे ख़त्म हो जाता है। तो चलिए अब हम इसके तीसरे अंतरा को देखते हैं और ये भी हमारा पहला और दूसरा वाला अंतरा के जैसे ही है। तो सबसे पहले स्पीड में हम देखेंगे, मैंने दान किया मैंने जब तक किया। देखते हैं पहला लाइन, मैंने दान किया मैंने जब तक किया। फिर से दान करते हुए ये ख्याल आ गया। फिर से दान करते हुए ये ख्याल आ गया। आगे है कभी भूखे को भोजन खिलाया नहीं। फिर से खिलाया नहीं। फिर से रिपीट करेंगे, कभी भूखे को भोजन खिलाया नहीं। दान लाखों का करने से क्या फायदा। और एक बार, और फिर से रिपीट होता है kabhi pyase ko pani pilaya nahin। और इस तरह से हमारा थर्ड स्टेंजा भी यहीं पे ख़त्म हो जाता है। इसके बाद फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ अंतरा भी है। तो हमने जो सीखा इसका पहला अंतरा या फिर दूसरा या फिर तीसरा, अगर आप इनमें से किसी को भी अच्छी तरह से सीख जाते हैं तो आप जो बाकी बचे गाने का पार्ट है आप उसे बड़ी आसानी से प्ले कर सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और यदि आपको इस गाने का फुल piano notes चाहिए तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे ब्लॉग का लिंक चेक कर सकते हैं, वहाँ आपको इस गाने का फुल piano notes मिल जाएगा। और यदि आपको इसके बावजूद भी इसे प्ले करने में आपको दिक्कत होती है तो आप हमें कमेंट करके बोल सकते हैं, हम इसके आगे के पार्ट भी हम अलग से वीडियो में सीखेंगे। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Thank you.